Hello friends, मेरा नाम है मुकेश। दोस्तों आज की वीडियो में आपको YouTube के कुछ नए फीचर्स के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरे डिटेल से बताऊंगा कि YouTube ने वह कौन से अपडेट करके कुछ new features लाया है, जो कि आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इसके लिए YouTube application open कर लेता हूँ। YouTube application open करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जैसे किसी भी वीडियो को प्ले करते हो YouTube पर, है ना, तो यहाँ पर मैं किसी वीडियो को प्ले करके बता देता हूँ। मान लो यह वीडियो, सॉरी यह फिल्म है, ठीक है, इसको मैंने यूँ ही प्ले कर दिया है
ऐसे डरा।
तो ये प्ले हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि YouTube का जो वीडियो प्ले होता है उसके ऊपर यहाँ पर आपको ऑटो प्ले का ऑप्शंस दिखाई देता है। यह ऑटो प्ले का ऑप्शंस यहाँ पर नहीं था पहले, आपको कमेंट के नीचे या कहीं और दिखाई देता था। तो यहाँ से आप इसके ऊपर क्लिक करके इस वीडियो के ऑटोमेटिक चलने वाले वीडियो को आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हो। ऑटो प्ले के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऑटो प्ले is of, ठीक है। इससे ये होगा कि यहाँ पर फिर मैं क्लिक करता हूँ तो ऑटो प्ले is on. अगर आप मान लो किसी वीडियो को देखते हो, यह वीडियो पूरा होने के बाद, जैसे मेरा यह वीडियो आप देख रहे हो अभी फ़िलहाल में, यह वीडियो पूरा होने के बाद ऑटोमेटिक से नेक्स्ट वीडियो प्ले हो जाएगा। अगर आप इसको ऑफ करके रखोगे तो यह कोई भी वीडियो आपका ऑटोमेटिक से प्ले नहीं होगा, क्योंकि आपको वहाँ पर आपने ऑटोमेटिक जो ऑटो प्ले को ऑफ बंद करके रखा, आपको उसको ऑन करना होगा तभी दूसरा नया वीडियो ऑटोमेटिक से प्ले होगा। यह एक फीचर है। इसके बाद फिर नया फीचर्स यहाँ पर ज्वाइन हुआ है सीसी। सीसी है एक ऐसा फीचर है जिसको मैं एक कैप्शन करके है, इसके ऊपर मैं डिटेल से बात करने वाला हूँ बाद में, इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, ठीक है। यह भी यहाँ पर नहीं था पहले, कहीं और इसको मतलब नीचे इसकी जगह कहीं और थी, तो यहाँ पर उसको फ्रंट में YouTube ले आया है, ठीक। यहाँ पर फिर एक ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलता है दोस्तों, अगर आप किसी भी वीडियो को देखते हो YouTube पर तो उसको आप अगर फुल स्क्रीन में देखना चाहते हो, ठीक है, तो वहाँ पर आपको अपने वीडियो मोबाइल के ऑटो रोटेट को ऑन करके फिर आपको मोबाइल को रोटेट करके देखना होता, तब आपका वीडियो फुल स्क्रीन में होता था। तो यहाँ पर YouTube ने ऐसा अपडेट किया कि यहाँ पर आपको स्वाइप अप करोगे तो आपका वीडियो प्रेस करके वीडियो आप देख रहे हो वहाँ पर स्क्रीन के ऊपर प्रेस करके स्वाइप अप करना होगा तो आपका वीडियो ऑटोमेटिक से फुल स्क्रीन में हो जाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। इसी तरह से आप अगर स्वाइप डाउन करोगे तो आपका वीडियो ऑटोमेटिक से वापस उसी इस साइज में आ जाएगा। तो दोस्तों यह फीचर्स भी मुझे काफ़ी कमाल का अच्छा काफ़ी इम्प्रेसिव लगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर और भी फीचर्स है, जो यहाँ पर जो एरो का बटन दिखाई दे रहा है, एरो जैसा, यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यह वीडियो ऑटोमेटिक से सबसे नीचे चला जाएगा। यहाँ पर मतलब एक कंप्यूटर साइज जैसा दिखाई देगा। यहाँ पर आप दूसरे वीडियो को यूँ देख सकते हो, ठीक है। अगर आप इसके ऊपर फिर से क्लिक करोगे तो वीडियो वापस उसी स्क्रीन पर आ जाएगा। तो इसी तरह से यह कुछ अपडेट youtube ने किए थे जो नए फीचर्स लेकर आया है। तो दोस्तों यह फीचर्स आपको कैसे लगे? अगर ये फीचर्स आपको अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को लाइक एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल का आइकन है घंटी, उसे भी दबा दें ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो सो फ्रेंड्स, मिलते हैं कोई नेक्स्ट नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।